नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Ukraine mein fansi भारतीयों के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी। Ukraine में फंसे भारतीय मूल के लोगों की सकुशल वापसी के लिए विदेश मंत्रालय ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। इसकी सूचना देते हुए विदेश मंत्री एस जयशंकर ने Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren को पत्र लिखा है। पत्र में उन्होंने मुख्यमंत्री से कहा है कि रूस यूक्रेन जंग के कारण यूक्रेन में फंसे भारतीयों के परिजन आपसे भी जानकारी चाह रहे होंगे। ऐसे में उनकी चिंता के निवारण के लिए विदेश मंत्रालय तत्पर है तथा हर पूछताछ का संज्ञान ले रहा है। विदेश मंत्रालय से सीधा संपर्क कर तय फॉर्मेट के माध्यम से सूचना प्राप्त किया जा सकता है। इसके लिए व्हाट्सएप नंबर इक्यानवे अंठानवे इकहत्तर अट्ठाईस सतासी छियानवे तथा इक्यानवे अंठानवे दस बाईस तिरानवे बाईस जारी किया गया है। Jharkhand में फिलहाल पश्चिमी विक्षोभ नहीं है। एक हफ्ते बाद पश्चिमी विक्षोभ बनने की संभावना है। मंगलवार को आकाश में हल्के बादल छाए रहे। हालांकि दिन में गर्म होने के कारण शाम के मौसम में बदलाव हुआ। तीन मार्च को अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि की संभावना है। मार्च के पहले सप्ताह से ठंड में कमी आ जाएगी। इसके साथ ही मौसम सुहाना हो जाएगा, जबकि मार्च के दूसरे सप्ताह से गर्मी दस्तक दे देगी। दस लाख का इनामी नक्सली सुरेश मुंडा समेत दो ने किया सरेंडर। भाकपा माओवादी के जोनल कमांडर और दस लाख का इनामी नक्सली सुरेश सिंह मुंडा और दो लाख रुपए का इनामी एरिया कमांडर लोदरो लोहरा उर्फ सुभाष ने पुलिस के समक्ष सरेंडर किया। दोनों नक्सलियों ने Jharkhand पुलिस और सीआरपीएफ के वरीय पुलिस पदाधिकारियों के समक्ष सरेंडर किया। सुरेश के साथ सरेंडर करने वाले दूसरे नक्सली लोदरो लोहरा पर दो लाख रुपए का इनाम है। बताया गया कि पुलिस के लगातार अभियान, बढ़ती दबिश और आत्मसमर्पण नीति से प्रभावित होकर दोनों नक्सलियों ने सरेंडर किया है। लाखों श्रद्धालुओं ने बाबा मंदिर में किया जलाभिषेक। कोविड की पाबंदी हटते ही बाबा बैद्यनाथ मंदिर में महाशिवरात्रि के दिन श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ पड़ा। तकरीबन दो लाख बाईस हजार भक्तों ने कतारबद्ध होकर बाबा पर जलार्पण किए। इसमें तेरह हजार दो सौ भक्तों ने शीघ्र दर्शनम का कूपन लेकर बाबा की पूजा की। इस पावन दिन पर भीड़ इतनी अधिक हो गई कि भक्तों की आस्था के आगे मंदिर प्रशासन की व्यवस्था कम पड़ गई। इस दौरान रूट लाइन में कई बार भगदड़ मच गई, जिससे पचास से अधिक श्रद्धालुओं को चोटें आई है। दिन भर रह रहकर मंदिर परिसर के वीआईपी गेट और कतार में कई जगह अफरा तफरी का माहौल रहा। वहीं महाशिवरात्रि के दिन वीआईपी मूवमेंट ने भी जिला प्रशासन की परेशानी बढ़ाई।
एनटीपीसी के कन्वेयर बेल्ट का निर्माण बंद। अपने हक और अधिकार की मांग को लेकर रैयतों ने एनटीपीसी के कन्वेयर बेल्ट का निर्माण कार्य बंद करा दिया है। पांडु के रैयतों ने कहा कि रैयतों की मांगें पूरी नहीं होती तब तक एनटीपीसी के अधीनस्थ कंपनी एलएनटी के द्वारा बनाया जा रहा कन्वेयर बेल्ट का निर्माण कार्य बंद रहेगा। रैयतों ने कहा है कि कंपनी ने पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को रोजगार देने का आश्वासन दिया था, लेकिन बाहरी लोगों को ठेके पर रखा गया है। पांडु में कन्वेयर बेल्ट का निर्माण कार्य बंद होने के दूसरे दिन मंगलवार को रैयतों जनप्रतिनिधियों की बैठक भी हुई। पुलिस नक्सली मुठभेड़ में घायल टीएसपीसी नक्सली रंजन का इलाज करने वाले डॉक्टर सहित दो गिरफ्तार। पलामू पुलिस और नक्सली संगठन टीएसपीसी में मुठभेड़ के बाद घायल नक्सली रंजन का इलाज करने वाले ग्रामीण चिकित्सक अमरेश सिंह समेत दो लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। साथ ही ए के सैंतालीस के मैगजीन, जिंदा कारतूस सहित भारी मात्रा में सामान बरामद किया है। एसपी चंदन सिन्हा ने पत्रकारों से बात करते हुए इसकी जानकारी दी। एसपी श्री सिन्हा ने बताया कि नौडीहा थाना क्षेत्र के तुरकुन में नक्सली संगठन टीएसपीसी के नक्सली रंजन की दस्ता होने की सूचना मिली थी। सूचना मिलते ही पुलिस और सीआरपीएफ एक सौ चौंतीस बटालियन की संयुक्त कार्रवाई में जवान तुरकुन गांव पहुंचे। जेएमएम के संस्थापक सदस्य रहे शिवा महतो का निधन। गिरिडीह जिला अंतर्गत डुमरी विधानसभा से तीन बार विधायक और जेएमएम के संस्थापक सदस्य शिवा महतो का निधन हो गया है। 104 वर्षीय शिवा महतो ने डुमरी प्रखंड के घुटवाली स्थित पैतृक आवास में अंतिम सांसें ली। वह पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहे थे, लेकिन उनका बेहतर उपचार संभव नहीं हो पा रहा था। सोमवार की रात उन्हें सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होने लगी और कुछ देर बाद उनका निधन हो गया। Jharkhand में पचास हजार लीटर क्षमता वाला डेयरी प्लांट होगा शुरू। Jharkhand के साहेबगंज सदर प्रखंड के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के गौशाला महादेवगंज के समीप पचास हजार लीटर क्षमता वाला डेयरी प्लांट बनकर तैयार है। अब उद्घाटन का इंतजार है। सभी मशीनों की जांच की जा चुकी है। इस प्लांट से दूध उत्पादकों को काफ़ी लाभ होगा। आपको बता दें कि इस डेयरी प्लांट की आधारशिला पीएम नरेंद्र मोदी ने वर्ष 2017 में रखी थी। चौंतीस करोड़ की लागत से इस प्लांट का निर्माण किया गया है। गंगा की नगरी में दूध का बड़े पैमाने पर उत्पादन होता है। सरकारी नौकरी में Jharkhand से मैट्रिक इंटर अनिवार्य के खिलाफ याचिका पर सुनवाई आज। Jharkhand सरकार की ओर से जेएसएससी की नई नियुक्ति नियमावली के खिलाफ दाखिल याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट में आज सुनवाई होगी। यह मामला chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। इस संबंध में रमेश हंसदा और कुशल कुमार की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। याचिका में कहा गया है कि राज्य सरकार की ओर से जेएसएससी नियुक्ति के लिए नई संशोधन नियमावली बनाई गई है। इसमें कहा गया है कि नियुक्ति के लिए वैसे अभ्यर्थी पात्र हैं जिन्होंने राज्य के संस्थान से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पास की हो।
इसके अलावा जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा की सूची से हिंदी और अंग्रेजी को हटा दिया गया है। वहीं अन्य उर्दू, उड़िया और बांग्ला भाषा को शामिल किया गया है। राज्य के संस्थान से पास होने की अर्हता सिर्फ सामान्य वर्ग के लिए है, जबकि आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थी को इससे छूट प्रदान की गई है। Jharkhand में कोरोना के 18 नए केस मिले हैं, जबकि इक्यासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या चार सौ इक्कीस है। भारत में चार हज़ार नौ सौ बहत्तर नए केस मिले, जबकि नौ हज़ार पाँच सौ बीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौरासी हज़ार दो सौ अंठावन है। यूक्रेन में फंसे Jharkhand के सत्रह लोग पहुंचे Ranchi. रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध के बीच वहां फंसे Jharkhand के सत्रह लोग मंगलवार की शाम Ranchi पहुंचे। अपने वतन वापसी पर इन लोगों ने केंद्र और राज्य सरकार के प्रयासों की जमकर सराहना की। वहीं कई ने यूक्रेन की हालात की वस्तु स्थिति बताई। दूसरी ओर वहां फंसे Jharkhand के अन्य लोगों से भी लगातार संपर्क स्थापित किया जा रहा है। राज्य सरकार के कंट्रोल रूम में फोन कर अब तक एक सौ इक्यासी लोगों ने मदद मांगी है। राजकीय सम्मान के साथ पूर्व विधायक शिवा महतो का हुआ अंतिम संस्कार। डुमरी के पूर्व विधायक शिवा महतो का अंतिम संस्कार मंगलवार को उनके पैतृक निवास चंद्रपुर प्रखंड से सिजुआ पंचायत स्थित सिजुआ बस्ती स्थित शिवा महतो हाई स्कूल प्रांगण में राजकीय सम्मान के साथ किया गया। जिला प्रशासन की ओर से हवाई फायरिंग कर सलामी दी गई। सूबे के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो, सरकार के सचेतक सह टुंडी विधायक मथुरा प्रसाद महतो, आजसू सुप्रीमो सह सिल्ली विधायक सुदेश महतो उपस्थित थे। खूंटी के इच्छुक युवाओं को ड्राइविंग का प्रशिक्षण देगा एसएसबी। खूंटी जिला के अड़की प्रखंड अंतर्गत होंठ में मंगलवार को सशस्त्र सीमा बल ने नागरिक कल्याण कार्यक्रम के तहत ग्रामीणों के बीच जरूरत की सामग्री का वितरण किया। मौके पर कैंप कमांडर ने कहा कि क्षेत्र के इच्छुक युवाओं को पंद्रह दिनों का मोटर ड्राइविंग का निःशुल्क प्रशिक्षण देकर उनका ड्राइविंग लाइसेंस बनवाया जाएगा। एसएसबी की ओर से क्षेत्र के कुशल छात्र छात्राओं को एथलेटिक्स में प्रोत्साहन करने के एथलेटिक्स प्रतियोगिता, जिसमें लंबी कूद, ऊंची कूद, सौ मीटर दौड़ आदि का प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था। प्रतियोगिता के विजयी प्रतिभागियों को कार्यक्रम के दौरान पुरस्कार भी दिया गया। Jharkhand सरकार पाँच हजार छात्रों को देने जा रही मेधा छात्रवृत्ति। राज्य के सरकारी एवं अनुदान माध्यमिक स्कूलों में पढ़ने वाले होनहार छात्र छात्राओं को मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति दी जाएगी। इस छात्रवृत्ति के लिए प्रत्येक वर्ष पाँच हजार विद्यार्थियों का चयन परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा आयोजित होने वाली इस परीक्षा में कक्षा आठ उत्तीर्ण विद्यार्थी शामिल होंगे। इस परीक्षा में निर्धारित अंक लाने वाले विद्यार्थियों को कक्षा नौ से बारहवीं की पढ़ाई तक प्रत्येक वर्ष बारह हजार रुपये छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। हालांकि राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना वर्ष 2019 में ही शुरू करने का निर्णय लिया था, लेकिन कोरोना के कारण इसकी परीक्षा ही नहीं हो पाई थी।
सरकारी स्कूलों में प्रधानाध्यापकों की होगी नियुक्ति। राज्य के अपग्रेडेड हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति के लिए अक्टूबर 2019 में रद्द हुई प्रक्रिया दोबारा शुरू होगी। Jharkhand लोक सेवा आयोग से होने वाली इस नियुक्ति में अन्य श्रेणी के माध्यमिक विद्यालयों के वैसे पद भी जोड़े जाएंगे जो बाद में रिक्त हुए हैं। नियुक्ति नियमावली में संशोधन से इसका रास्ता साफ हुआ है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग जेपीएससी को नए सिरे से नियुक्ति की अनुशंसा भेजने की तैयारी कर रहा है। सखी संघ के कार्यकर्ताओं का छठे दिन भी भूख हड़ताल जारी। Jharkhand राज्य एकीकृत पोषण सखी संघ का मंगलवार को विधानसभा के समीप अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल छठे दिन भी जारी रही। भूख हड़ताल पर बैठी संघ के अध्यक्ष सोनी पासवान और प्रदेश सचिव रजनी कुमारी की हालात बिगड़ती जा रही है। इस दौरान मंगलवार को संघ के कार्यकर्ताओं ने सरकार के खिलाफ जमकर प्रदर्शन भी किया। सचिव का कहना है कि सरकार जब तक उनकी पांच सूत्री मांगों को पूरा नहीं करती है तब तक भूख हड़ताल जारी रहेगी। एक मार्च से गैस सिलेंडर हुआ महंगा। रूस Ukraine yuddh के बीच मंगलवार एक मार्च को एलपीजी सिलेंडर के नए रेट जारी हो गए हैं। राजधानी Ranchi में सिलेंडर के रेट में एक सौ आठ रुपये पचास पैसा की वृद्धि हुई है। हालांकि यह इजाफा कमर्शियल सिलेंडर में किया गया है, लेकिन माना जा रहा है कि सात मार्च के बाद घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत भी बढ़ सकती है। मंगलवार एक मार्च 2022 को कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में वृद्धि कर दी गई। राजधानी Ranchi में उन्नीस किलो वाला एलपीजी सिलेंडर एक मार्च से एक सौ आठ रुपये पचास पैसा की बढ़ोतरी के साथ इक्कीस सौ बयालीस रुपये पचास पैसा में मिलेगा।